आग्रा का किला आग्रा का किला भारत के उत्तर प्रदेश राज्य आग्रा शहर का एक विशाल और खूबसुरत किला है। ये किला दुनिया भर में मशूर ताज महल से लगभग 3 किलोमीटर की दूरी पर मौझूद है। आग्रा के किले को साल 1983 में यूनिस को द्वारा विश्व विरासत स्थल में शामिल किया गया था। इस भव्य किले का निर्मान साल 1573 में मुगल बादशाह अकबर की निगरानी में करवाया गया था। अपने एतिहासिक महत्व और अनोखे निर्मान की वजह से इस किले को विश्व धरोहर भोशित किया गया है अंगे किलों की तरह ही इस फोर्ट की अपनी एतिहासिक कहानिया है जिसके बारे में बहुत कम लोग ही जानते होंगे आज हम आपको आगरा फोर्ट से जुड़ी कुछ ऐसी दिल्चस्ट बाते बताने वाले हैं जिसके बारे में जानकर आपको भी हैरानी होगी ऐसा माना जाता है कि शाह जहां को सफेद संगमर्मर की चीजें काफी पसंद थी इसलिए उन्होंने इस किले की कई संगमर्मर का अच्छा खासा काम देख सकते हैं किला इसलामी वास्तुकला का एक बहतरीन उदाहरन है लेकिन किले में हिंदू मंदिरों स्थानों के लिए एक अलग सेक्षन है जहां हिंदू लोग देवताओं की पूजा करते हैं चुंकि अकबर की पत्नी जोधा बाई एक हिंदू थी इसलिए अकबर ने अपने राज्ज में प्यार और बफादारी और विश्वास को ध्यान में रखते हुए किले में हिंदूों को समान रूप से जगह देने के लिए उनके लिए यहां मंदिर बनवाए गए थे दक्षिनी द्वार से किले में प्रवेश करने पर परियटक किले के मुख्य परिसर तक जाने के लिए 60 डिग्री जुका हुआ रास्ता देख सकते हैं हाला कि इसे 60 डिग्री जुका दिया गया था ताकि घेरा बंदी के दौरान दुश्मन हाथी और घोड़े बड़ी दक्षता के साथ अंदर न आ सकें इसके अलावा द्वार पर खूब गर्म तेल भी डाला जाता था ताकि उस दौरान प्रवेश द्वार जाम हो सके यह उस समय के विज्ञान और वास्तुपला का शांदार उदाहरन पेश करता है किले का ज्यादातर भाग लाल बलुवा पत्थर से निर्मित है अकबर ही थे जिन्होंने लाल दीवारों और बलुवा पत्थर से बनी स्थापत के कला के बारे में सोचा था उन्होंने किले का निर्मान करने के लिए उत्तरी भारत में थैली खदानों से लगभग 4,000 से अधिक प्रीमियम बलुवा पत्थर मंगवाए थे मुगल सत्ता के कमजोर होने के बाद आगरा के किले को कई राजवन्शों ने लूट लिया था यहां शाह जहा का प्रसिद्ध मयूर सिनहासन था जिसमें बिश्व प्रसिद्ध को हिनूर ही रा था लेकिन एक फारसी शासक नादिर शाह ने किले पर हमला कर सिनहासन को लूट लिया इसके बाद भारत से फारस और अंत में अंग्रेजों के हाथों में ये हीरा चला गया इस किले में जहांगीर महल, खास महल, मुसम्मन बुर्ज, शीश महल, नगीना मस्जित जैसी कई बड़ी एतिहासिक इमारते मौजूद हैं जो यहां आने वाले परियटकों को खास रूप से आकर्शिक करती हैं किले की सबसे आकर्शक इमारत शीश महल एक ड्रेसिंग रूम है अंदर छोटे-छोटे शीशों को बड़ी ही सुन्दर्ता के साथ सजाया गया है